नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अंकुश है और मैं कंसल्टेंट चेस्ट फिजिशियन हूँ। स्वागत है आपका हमारे चैनल Lungsukh के अंदर। Lungsukh because every breath matters, हमारे लिए हर एक सांस ज़रूरी है। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे सांस की बीमारी के लिए सबसे कारगर इलाज जो कि inhalers होते हैं, उनके लेने के तरीके के बारे में। Because एक बहुत ही आम सी चीज़ हमें देखने को मिलती है कि मेजॉरिटी पेशेंट्स जो हमारे पास आते हैं वो अगर दवाइयाँ inhalers ले भी रहे हैं तो भी बीमारी कंट्रोल में क्यों नहीं आ रही है। उसकी साधारण सी वजह है कि इन्हेलर लेने का तरीका सही नहीं है। तो आज की वीडियो में हम उसी के ऊपर चर्चा करेंगे और इन्हेलर लेने का सही तरीका जानेंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इन्हेलर किस तरह का आता है। एक इन्हेलर आता है जिसको हम मीटर डोज इन्हेलर कहते हैं, जिसे इस तरीके से दबाना पड़ता है। इन्हेलर को लेने का सबसे अच्छा तरीका जो मेरी जानकारी में है वो है इन्हेलर को एक ट्यूब के साथ लेना, जिसे हम स्पेसर डिवाइस कहते हैं। स्पेसर डिवाइस लेने से बहुत तरह के फ़ायदे इसमें होते हैं कि ज़्यादा डोज, ज़्यादा मेडिसिन आपके लंग्स में पहुंच पाता है, जिससे कि असर ज़्यादा आता है। दूसरा, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये जो स्पेसर डिवाइस है ये एक्स्ट्रा डोज को अपने अंदर चिपका लेता है। इसकी वॉल्स पे एक्स्ट्रा डोज चिपक जाती है, जिससे एक्स्ट्रा डोज आपके गले में डिपॉजिट नहीं होती। बिना स्पेसर के अक्सर दवा लेने के तरीके में दवाई गले के अंदर चिपक जाती है, जिससे अक्सर मरीजों को गले में खराश या खांसी की शिकायत हो सकती है। तो हम हमेशा हमारे पेशेंट्स को ज़्यादातर रिकमेंड करते हैं कि वो इन्हेलर को एक स्पेसर डिवाइस के साथ लें। स्पेसर डिवाइस के साथ लेने का तरीका क्या है, इसके लेने की विधि जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप सही तरीके से लेंगे तभी आप सही तरीके का उसका सही रिजल्ट पा पाएंगे। तो कैसे लेना है वो देखिए। इन्हेलर को स्पेसर डिवाइस के अंदर हमने अटैच किया है। अब इसको लगाने के बाद आपको शेक करना ज़रूरी है ताकि जो मेडिसिन इन्हेलर के अंदर है वो आपकी मिक्स हो जाए। अब जो स्पेसर का माउथ है इसको आपको मुंह के अंदर पकड़ना है। साधारण तरीके से समझिए, अगर मैंने इसको मुंह के अंदर पकड़ लिया इस तरीके से, तो मुझे एक बार प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद लंबा सांस अंदर खींचना है और फिर इसी के अंदर सांस छोड़ देना है, फिर सांस खींचना है, फिर सांस छोड़ देना है। इस तरीके से एक बार इन्हेलर को दबाने के बाद दो से तीन बार या इवन चार बार आप सांस लें और छोड़ दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेडिसिन आपके फेफड़ों के अंदर यानी कि लंग्स के अंदर चली जाए। तो ये लेने का तरीका मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट कर दे रहा हूँ।
तो हमने क्या किया, हमने एक बार इसे दबाया और चार बार सांस लिया छोड़ा। गहरा लंबा सांस लेना है और छोड़ देना है। और एक बात और याद रखें, ये एक पंप आपका हो गया कि इन्हेलर लेने के बाद आपको ये बात याद रखनी है कि गले के अंदर थोड़ा सा अलग तरह का टेस्ट ज़रूर महसूस होगा क्योंकि मेडिसिन गया है। तो आप पंप लेने के बाद कुल्ला ज़रूर करें, गले का गरारा करना ज़रूरी है ताकि कुछ भी एक्स्ट्रा डोज अगर आपके गले में डिपॉजिट हुआ है, जमा हुआ है, तो वो निकल जाए। इस डिवाइस को हम बोलते हैं मीटर डोज इन्हेलर, यानी कि ये इन्हेलर है, इसके साथ में इसको हम स्पेसर ट्यूब कहते हैं। स्पेसर ट्यूब के साथ लेना सबसे ज़्यादा कारगर तरीका है हमारे पेशेंट्स के लिए, सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्स आने के लिए। अगली तरह की डिवाइस जिसका मैं बात आ, बात करूंगा, ये भी एक तरह का इन्हेलर है, लेकिन ये ऑटोमेटेड होता है, ब्रेथ एक्चुएटेड इसको कहते हैं। इसको आपको दबाने का ज़रूरत नहीं पड़ता, ठीक है। ये स्पेसर, ये जो इन्हेलर है ये ब्रेथ एक्चुएटेड है, यानी कि जब आप लंबा सांस अंदर खींचेंगे, ये ऑटोमेटेड डिवाइस है, लंबा सांस खींचने से ऑटोमेटिकली मेडिसिन आपके फेफड़ों के अंदर चली जाती है। ये यूजुअली हमारे यंग पेशेंट्स के लिए, जो कि एस्थमा वाले पेशेंट्स हैं, उनके लिए हम प्रेफर करते हैं क्योंकि उनका लंग फंक्शन काफ़ी हद तक अच्छा है और वो ईजिली एक डीप इनहेलेशन एफर्ट के ज़रिए इसको ले सकते हैं। इसको लेने की विधि में सिर्फ तरीके में यही याद रखना है कि गहरा लंबा सांस और धीरे धीरे खींचा हुआ सांस आपको लेना है। इसको लेने का तरीका मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट कर देता हूं। इन्हेलर को पहले की तरह हिलाएंगे ताकि मेडिसिन इसके अंदर मिक्स हो जाए। जैसे ही आपने इसका कैप खोला, ये इन्हेलर अब तैयार है लेने के लिए। आपको सिर्फ मुंह के अंदर पकड़ना है और लंबा गहरा सांस अंदर लेकर के कुछ सेकंड्स के लिए, पाँच से दस सेकंड के लिए अपना सांस रोक लेना है। अब आप सांस छोड़ सकते हैं। तो ये दो कॉमन तरीके के इन्हेलर डिवाइस हमारे पास अवेलेबल हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही। ये दोनों inhalers लेने के तरीके हैं। हमारी अगली वीडियो में इसी चैनल के ऊपर हम आपको बताएंगे कि अलग तरह के और कौन से इन्हेलर आते हैं, जो कि हम रोटाहेलर कैप्सूल की फॉर्म में जो आते हैं, उनको लेने का सही तरीका क्या है और कैसे लेना चाहिए। आज के लिए इतना ही। मैं आपका दोस्त doctor Ankush, thank you so much.